मद्य प्रदेश के राजपाल, स्रिमान मंगुबाई पतेल, मद्य प्रदेश के मुक्ष मंत्री, स्रिमान स्रिवराज्ची चवान, केंद्रिय रेल मंत्री, श्री अश्वीनी वैश्णव जी, यहाँ उपस्तित, अन्य सभी महानुभाव, भाई और बहनों, आज का दिन बोपाल के लिए, मद्य प्रदेश के लिए, और पुरे देश के लिए, गवरव पुर्ण इतिहास, और भवशाली भविश्य के संगम का दीन है, भारतिय रेल का भविश्य कितना आधुनिक है, कितना उज्वल है, इसका प्रतिविम, भोपाल के इस भव्य रेल्वे स्टेशन में, जो भी आएगा, उसे दिखाई देगा, बोपाल के इस अइतिहासिक रेल्वे स्टेशन का, सिर्फ काया कल्प ही नहीं हुआ है, बलकि गिन्नोर गड की रानी, कमला पती जी का इससे नाम जुड़ने से, इसका महत्व भी और बढ़ गया है, गौर्णवाना के गवरव से, आज भारतिय रेल का गवरव भी जुड़ गया है, ये भी ऐसा समय में हुआ है, जब आज़ देश जन जातिय गवरव दिवस मना रहा है, इसके लिए मद्द प्रदेश के सभी बहनों भाईयों को विशेश रुप से जन जातिय समाज को बहुत बहुत बढ़ाई देता हूँ, साथियों, आज यहाँ इस कारकम में भोपाल, रानी, कमलापती, बरखेडा लाइन का तिहरी कराँ, गुना गवालियर खंड का बिजली कराँ, फतेहाबाज चंदरावती गंज उज्जेईन और मतेला निमार खेडी खंड का बिजली कराँ, और उसे ब्रॉड गेज में बदलने के प्रोजेक्स का भी लोकारपन हुआ है, इन सभी सुविदाओं के मनने से, मद्यप्रदेश के सबसे व्यस्त रेल रूट में से एक पर दबाव कम होगा, और परियतन, तिर्थाटन के अहम स्थानों की कनेक्टिविटी अधिक ससकत होगी, विशेश रुप से, महाकाल की नगरी उज्जेई और देश के सबसे स्वच्च शहर इंदोर, इसके बीच मेमू सेवा शुरू होने से, रोजाना सफर करने वाले हजारों यात्रियों को सीधा लाब होगा, अब इंदोर वाले महाकाल के दर्शंकर समय पर लोड़ भी पाएंगे, और जो कर्मचारी, व्यवसाही, स्रमिक साथी, रोज अपड़ाउन यात्रा करते हैं, उनको भी बहुत बड़ी सुविदा होगी, बहन और भाईयों, भारत कैसे बदल रहा है, सपने कैसे सच हो सकते हैं, ये देखना हो, तो आज इसका एक उत्तम उदारण, भारतिय रेलवे भी बन रहा है, छे साथ पहले तक, जिसका भी पाला भारतिय रेल से पड़ता था, तो वो भारतिय रेल को ही कोशते हुए, हमेशा कुछ लुकुछ बोलते हुए, ज्यादा नजर आता था, स्टेशन पर भीड़भाड, गंदगी, ट्रेन के इंतजार में, गंटों की टेंशन, स्टेशन पर बैटने की, खाने पिने की असुविदा, ट्रेन के भीतर भी गंदगी, सुरक्षागी भी चिंता, आपने देखा होगा, लोग बैक के साथ, चेन लेकर के आते हैं ते ताला लगाते थे, दुरगटना का डर, यह सब कोछ, याने रेलवे बोलते ही, सब ऐसा ही ध्यान में आता था, मन में यहीं एक छबी उफर करके आती थी, लेकिन, स्थिति यहां तक पहुँच गई थी, कि लोगों ने स्थितियों के बदलने की उम्मिद तक छोड़ दी थी, लोग मान लिया चलो भाई, ऐसे ही घुजारा करो, तब ऐसे ही चलने वाला है, लेकिन, जब देश, इमानदारी से, संकल्पों की सिद्धि के लिए जुड़ता है, तो सुधार, आता ही आता है, परिवर्तन होता ही होता है, ये हम, बीते सालों से निरंतर देख रहे हैं, साथियों, देश के सामान्य मानवी को, आतुनिक अनुभव देने का जो बीड़ा हमने उठाया है, इसके लिए, जो परिश्रम, दिन रात किया जा रहा है, उसके परिणाम, अब दिखाई देने लगे हैं, कुछ महिने पहले, गुजरात में, गांधी नगर रेल्वे स्टेशन का नया आउतार, देश और दुनिया ने देखा था, आज मध्यप्रदेश में भोपाल में, रानी कमलापति रेल्वे स्टेशन के रूप में, देश का पहला ISO Certified, देश का पहला PPP Model आधारित रेल्वे स्टेशन, देश को समर्पित किया गया है, जो सुविधाएं कभी एरपोर्ट में मिला करती थी, वो आज रेल्वे स्टेशन में मिल रही है, आधुनिक टॉयलेट, बहतरीन खाना पिना, शॉपिंग कॉंप्लेक्स, होटेल, म्यूजियम, गेमिंग जोम, हॉस्पिटल, मॉल, स्मार्ट पार्किंग, ऐसी हर सुविधा यहां विक्सित की जा रही है, इसमें भारतिय रेल्वे का पहला सेंट्रल एर कॉंकॉर्स बनाया गया है, इस कॉंकॉर्स में सेंक्ड़ो यात्री एक साथ बैठकर ट्रेड का इंतजार कर सकते हैं, और खास बात ये भी है कि सारे प्लेटफॉर्म इस कॉंकॉर्स से जुड़े हुए है, इसलिए यात्रियों को अनावश्यक भागदोड करने की जरूरत नहीं होगी, बाई और बैरों, ऐसे ही इंफ्रस्टर की, ऐसी ही सुविधाओं की देश के सामान्य टैक्स पेयर को, देश के मध्यम्बर को हमेशा उमिद रही है, यही टैक्स पेयर का असली सम्मान है, वी आईपी कल्चर से, एपी आई, याने, एवरी पर्शन इज इंपोर्टन्ट, एपी आई की तरफ ट्रांस्फरमेशन का, यही मोडल है, रेलवे स्टेशन के, पूरे इको सिस्टीम को, इसी प्रकार, ट्रांस्फरम करने के लिए, आज, देश के पौने दोसों से अधिक, रेलवे स्टेशनों का काया कल्प किया जा रहा है, साथियों, आत्म निर्भर भारत के संकल्प के साथ, आज भारत, आने वाले वर्षों के लिए, खुद को तयार कर रहा है, बड़े लख्षों पर काम कर रहा है, आज का भारत, आधुनिक इंफ्रास्टेक्टर के निर्माण के लिए, रिकॉर्ड इंवेस्ट्मेंट तो कर ही रहा है, ये भी सुनिशित कर रहा है, कि प्रोजेक्ट्स में देरी ना हो, किसी तरह की बाधा ना आये, हाल में शुरू हुआ, पी एम गतिशक्ती, नेशनल मास्टर प्लान, इसी संकल्प की सिध्धी में देश की मदद करेगा, इंफ्रास्ट्रक्टर से जुड़ी सरकार की नीतियां हो, बड़े प्रोजेक्ट्स की प्लानिंग हो, उन पर काम किया जाना हो, गतिशक्ती, नेशनल मास्टर प्लान, सभी का मारदर्शन करेगा, जब हम मास्टर प्लान को आधार बना कर चलेंगे, तो देश के साउसाधनों का भी सही उप्योग होगा, पी-म, गतिशक्ती, नेशनल मास्टर प्लान के तहट, सरकार, अलग-अलग मंत्रालों को एक प्लेट्फरम पर ला रही है, अलग-अलग प्रोजेक्स की जानकारी, हाट डिपांट्मेंट को समय पर मिले, इसके लिए भी व्यवस्ता बनाई गई है, साथियों, रेल्वे स्टेशन्स के री डिवलप्मेंट का यह अभ्यान भी, स्रिप स्टेशन की सुवीदाओं तक सिमित नहीं है, बलकि इस तरह का निर्मान, गतिशक्ती, नेशनल मास्टर प्लान का भी हिस्सा है, यह आजादी के अमरित काल में, ऐसे इंफ्रास्टर के निर्मान का अभियान है, जो देश के विकांस को अभूत्पुर्वग गति दे सके, यह गति सकती मल्टी मॉडल कनेक्टिविटी की है, एक होलिस्टिक इंफ्रास्टर की है, अब जैसे रानी कमलापती रेल्वे स्टेशन को, एप्रोच रोड से जोडा गया है, यहाँ बड़ी संख्या में, पार्किंग की सुविधा बनाई गई, भोपाल मेट्रो से भी, इसकी कनेक्टिविटी सुनिस्चित की जा रही है, बस मोड के साथ, रेल्वे स्टेशन के एक ही करन के लिए, स्टेशन के दोनों तरफ से बियार्टियेस लेइन की सुविधा है, यानि ट्रावेल हो या लॉजिस्टिक, सब कुछ सरल हो, सहज हो, सीमलेस हो, ये प्रयास किया जा रहा है, ये सामान्य भारती के लिए, सामान्य हिंदुस्तानी के लिए, इस आफ लिविंग सुनिस्चित करने वाला है, मुझे खुशी है कि रेलिवे के अनेकों प्रोजेक्स को इसी तरह गती शक्ती नेश्टनल मास्टनल प्रांच से जोड़ा जा रहा है, साथ क्यों, एक जमाना था, जब रेलिवे के इंफ्रास्ट्रेक्टर प्रोजेक्स को भी, कि ड्रॉइंग बॉर्ड से जमीन पर उतर जेने में ही सालों साल लग जाते थे, मैं एक हर मैना प्रगती कारकम में रिविव करता हूँ, कि कौन सा प्रोजेक्स कहां पहुँचा, आप हैरन हो जाएंगे, मेरे सामने रेलिवे के कुछ प्रोजेक्स ऐसे आये, जो 35-40 साल पहले गोशिद हो चुके थे, लेकिन कांगेज पर लकिर भी नहीं मिनाई है, 40 साल हो गए, अब ख्यार ये काम भी मुझे करना पढ़ राय मैं करूंगा, आपको वरोसा देता हूँ, लिगि आज भारतिय रेलिवे में भी, जितनी अधीरता, नए प्रोजेक्स की प्लानिंग की है, उतनी ही गंभीरता, उनको समय पर पुरा करने की भी है, इस्टरन और वेस्टरन डेडिकेटेड फ्रेट कोरिडोर, इसका एक बहुत सटिक उदारण है, देश में ट्रांस्पोर्टेशन की तश्वीर बदलने की ख्षमता रखने वाले, इन इंफ्रस्रेक्टर प्रोजेक्स पर अनेक वर्षों तक तेज गती से काम नहीं हो पाया था, लेकिन बीते छे साथ सालों के दोरां ग्यारा सो किलो मिटर से अधिक रूट को पूरा किया जा चुका है, और बाकी के हिस्से पर तेज गती से काम चल रहा है, साथियों, काम की यही गती आज दूसरे प्रोजेक्स में भी दिखती हैं, बीते साथ सालों में हर वर्ष आउस्तन डाई हजार किलो मेटर ट्रेक कमिशन किया गया है, जबकि उससे पहले के सालों में ये पंदरा सो किलो मेटर के आज़पास ही होता था, पहले के तुलना में इन वर्षों में रेलवे ट्रेक के बिजली करण के रप्तार पांज गुना से अधिक हुई है, मद्यप्रदेश में भी रेलवे के 35 प्रोजेक्ट में से लगबग सवाग 1100 किलो मेटर के प्रोजेक्ट कमिशन हो चुके हैं, साथियों, देश के मजबूत होते रेलवे इंफ्रासेक्टर का लाप किसानों को होता है, विद्यार्फियों को होता है, व्यापारियों, उद्यमियों को होता है, आज हम देखते हैं कि किस तरह किसान रेल के मजब्यम से देश के कौने कोने के किसान दूर दराज तक अपनी उपज भेज पा रहे हैं, रेलवे द्वारा इन किसानों को माल दुलाई में बहुत छुट भी दी जा रही है, इसका बहुत लाप देश के छोटे किसानों को भी हो रहा है, उन्हें नए बाजार मिले हैं, उन्हें नया सामर्थ मिला है, साथ यों, भारतिय रेल सिर्फ जूरियों को कनेक करने का माध्यम नहीं है, बल्कि ये देश की संस्कृति, देश के परियटन, देश का तिर्धाटन को कनेक करने का भी अहम माध्यम बन रही है, आजादी के इतने दसकों बाद, पहली बार भारतिय रेल के इस सामर्थ को इतने बड़े स्थर पर एक्स्प्लोर किया जा रहा है, पहले रेलिवे को तूरिजम के लिए अगर उप्यों किया भी गया, तो उसको एक प्रीमियम क्लब तक ही सिमित रखा गया, पहली बार सामान्य मान्वी को उचीत राशी पर परियतन और तिर्थातन का दिव्य अनुभव दिया जा रहा है, रामा एंड सरकीट ट्रेंड ऐसा ही एक अभीनव प्रयास है, कुछ दिन पहले, पहली रामाएंड एक्ष्प्रेस ट्रेंड देश फर में रामाएंड काल के दर्जनों स्थानों के दर्शन करने के लिए निकल चुकी है, इस ट्रेंड की यात्रा को लेकर बहुत अधिक उत्सा देश वासियों में देखने को मिल रहा है, आने वाले दिनों में देश के अलग-अलग हिस्सों से कुछ और रामाएंड एक्ष्प्रेस ट्रेंड भी चलने वाली है, यही नहीं बिश्टा डॉम ट्रेंडों का अनुभव भी लोगों को बहुत पसंद आ रहा है, भारतिय रेलिवे के इंफ्रासेक्टर, आप्रेशन और एप्रोच में हर प्रकार के व्यापक रिफॉर्म किये जा रहे हैं, ब्रॉडगेज नेटवर्क से मानव रहीत फाटकों को हटाने से गती भी सुद्री है और दुरगर्टनाव में भी बहुत कमी आई है, आज सेमी हाइस्पील्ड ट्रेने रेल नेटवर्क का हिस्सा बनती जा रही है, आजादी के अमृत महोसों में आने वाले दो सालों में 75 नई वंदे भारत ट्रेने देज भर में चलाने के लिए रेलवे प्रयास रता है, यानि भारतिय रेल अब अपनी पुर्यानी विरासत को आधुनिक्ता के रंग में ठाल रही है, साथियों बहतर इंफ्रास्टर्टर भारत की आकांच्छा ही नहीं, बलकी आवश्यक्ता है, इसी सोच के साथ हमारी सरकार रेलवे समय इंफ्रास्टर्टर के हजारों पुजेक्ष पर अबूत्पुर्वन निवेश कर रही है, मुझे विश्वास है, भारत का आधुनिक होता इंफ्रास्टर्टर आत्म निर्भरता के संकल्पों को और तेजी से देश के सामान्य व्यक्ति तक पहुचाएगा, एक बार फिर आप सभी को आधूरिक रेलवे स्टेशन की और और साथ-साथ अनेग नई रेल सेवाओं की बहुत-बहुत बढ़ाई देता हूं, रेलवे की पूरी टीम को भी इस परिवर्तन को स्विकार करने के लिए, इस परिवर्तन को साकार करने के लिए, रेलवे की जो पूरी टीम नए उत्सा के साथ जुटी है, मैं उनका भी अभिनंदन करता हूं, उनको भी बहुत-बहुत धन्यवाद देता हूं, आपको अनेक अनेक शुपकामना हैं, बहुत बहुत धन्यवाद